सो हेलो ट्रेडर्स, आज था मंडे, मार्केट फ्लैट ओपनिंग होने के बाद कहीं ना कहीं एक छोटा सा अप मूव दिया, उसके बाद पूरा टाइम हम लोगों ने देखा कहीं ना कहीं साइडवेज होते हुए मार्केट क्लोज हुआ। अब कल ट्यूसडे है, फिन निफ्टी की वीकली एक्सपायरी है। चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, कहाँ पर अपने को फोकस करना है कल के लिए।
ओके ट्रेडर्स, तो आज का वीडियो थोड़ा सा छोटा रखेंगे। आपको हाँ आवाज़ से तो समझ में आ चुका होगा मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है। अब देखिए, सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले बहुत ही एक अच्छा सवाल किसी ने कल पूछा था और लाइक कंफ्यूज बंदा था, उसने ये पूछा कि भाई सब लोग सेलिंग बोल रहे हैं, सेलिंग बोल रहे हैं, मार्केट तो ऊपर जा रहा है, तो हमको क्या करना चाहिए। तो देखो, मैंने सेलिंग रैंडमली नहीं बोला था, एक लॉजिकल वे में सेलिंग बोला था मैंने। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल बताया था फिन निफ्टी का, ये अपर जोन मैंने मार्क किया, ये लोअर जोन मैंने मार्क किया, और मैंने आपको यहाँ पर ये बताया था कि जब भी ऐसा ऐसे एंगल में ऊपर के साइड ब्रेकआउट होता है ना, तो उसकी चलने की प्रोबेबिलिटी 90% नहीं होती है, नहीं चलता है। और मार्केट ने एग्जैक्टली वैसे किया, ये ब्रेकआउट दिया, फेल हो गया, साइडवेज हो गया। तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर सी बायर्स जो है वो ट्रैप हो चुके हैं, ठीक है। तो इस चीज़ों को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको ब्रेकआउट का एंगल देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ देखो, ये एंगल ऐसा बना, ब्रेकआउट हुआ, साइडवेज और अपसाइड मोमेंटम, ये फेल नहीं हुआ, ये फेल हो गया। क्यों? क्योंकि उसका एंगल ऐसा बना हुआ है, ये बेरिश वाला एंगल है, बुलिश वाला एंगल ये नहीं है। इसलिए मैंने यहाँ पर आपको बताया कि जब ये नीचे वाला लेवल ब्रेक होगा, मार्केट यहाँ क्लोज हुआ, मैं नीचे वाले लेवल से बात कर रहा हूँ, यहाँ ब्रेक होगा, लेट मार्केट प्रूव। सेम चीज़ मैंने टेलीग्राम पे भी बताई थी कि ऊपर जा रहा है कोई दिक्कत की बात है, हमारे पास ऊपर का कोई टारगेट ही नहीं है। अगर मार्केट नीचे आता है, प्रूव करता है, हमको बोलता है कि हाँ बॉस अब मैं नीचे जा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक करता है, उसके बाद सेल करना है। मैंने रैंडमली नहीं, यू टर्न भी लिखा था मैंने, तो मैंने आपको क्वेश्चन मार्क लिखा था, ऐसा नहीं कि बस होगा ही होगा, ऐसा तो मैं क्लेम कभी करता ही नहीं हूँ। तो कन्फ्यूजन वाली कोई यहाँ पर बात ही नहीं है। तो try to understand, don't compare me with other YouTubers जो सिर्फ और सिर्फ थंबनेल्स के लिए काम करते हैं, तो उसको अलग रखो चीज़ों को। बात करते हैं अब यहाँ पर <clears throat> कि कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, अपने को क्या यहाँ पर फोकस करना है। तो देखो यहाँ पर कैसा ना ट्रेडर्स, ये एक जोन, अब पहले ये वाला जोन था, अब ये वाला एक जोन बना चुका है जहां पर निफ्टी स्ट्रगल करते हुए अपने को दिख रहा है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं एक अपर जोन हो चुका है और ये एक बॉटम वाला जोन हो चुका है, ठीक है। अब आइडली देखा जाए, हमने कल डिस्कस किया था कि जब निफ्टी 20,860 लेवल्स को ब्रेक करेगा तो हम लोगों का बॉटम लेवल जो हम लोगों का सपोर्ट लेवल जो बैठेगा, फर्स्ट वो बैठेगा 20,790 और नेक्स्ट बैठेगा 20,730, ठीक है। उसके अलावा हमने यहाँ पर कोई ज़्यादा डिस्कस नहीं किया था। अब यहाँ पर कैसा है ना, मार्केट साइडवेज हो चुका है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, बॉटम से लेकर टॉप तक फिबोनाची ड्रॉ करूँगा।
ये जो मूव आया है ये वाला, ये अगर सस्टेन करते हुए ऊपर जाता है तो कोई बात नहीं, कुछ नहीं करना है मुझे यहाँ पर। अगर लेट से ये सस्टेन होने के बाद नीचे की तरफ आता है और ये 618 लेवल्स ब्रेक कर देता है तो मतलब यहाँ पर बायर्स का कॉन्फिडेंस हो जाएगा और ख़राब और कम हो जाएगा। तो मतलब 20,925 को अगर ये ब्रेक करता है तो मेरे लिए फर्स्ट यहाँ पर टारगेट बैठता है 20,860, उसके बाद 790, उसके बाद 730 के आसपास। I hope the point is clear. मैं कल भी मार्केट सेलिंग के हिसाब से देखने वाला हूँ, बट पर्टिकुलर लेवल्स ब्रेक होंगे तो मैं यहाँ पर टॉप पे सेल करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर ये ब्रेकडाउन देखते हुए मैं सेल करूँगा तो फंस जाऊँगा डेफिनेटली। यहाँ मैं सोचूंगा कि अब ये डबल टॉप पैटर्न बन चुका है और मैं यहाँ सेल कर दूँ तो इलॉजिकल है। इस मूव का, ये मूव का 618 लेवल ब्रेक होगा तो मैं यहाँ पर प्लान करूंगा। This will be my first target, second target and third target. Simple हो गया। बात करते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। तो देखो बैंक निफ्टी में क्या है, बैंक निफ्टी में ये ट्रेंड लाइन एक सपोर्टर ट्रेंड लाइन बन चुकी है। ओके, अब यहाँ पर भी ध्यान से देखो और समझो इस पॉइंट पे, मैं यहाँ पर सेल नहीं करूंगा। यहाँ पर मेरे पास एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मुझे ध्यान रखनी है, वो क्या कि एक रिजेक्शन है, रिजेक्शन है, रिजेक्शन है, मार्केट ने इसको ब्रेक किया, आइडियली एक हल्का फुल्का सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ गया, बट स्टिल अगेन इस लेवल्स के आसपास आता है तो एक सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, जब ये प्रॉपरली ऐसा ब्रेकडाउन देगा, मतलब 47,180 को ब्रेक करेगा, ऊपर का 50 से 60 पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस, और मैं यहाँ पर प्लान करूंगा 46,890 लेवल्स के आसपास का मेरा first as an support level. उसके बाद नेक्स्ट इसका सपोर्ट लेवल आता है 46,500 लेवल्स के आसपास। ठीक है, ध्यान से समझो इस पॉइंट पे, सिर्फ ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया, ब्रेकडाउन आ गया, पैसा कमाया, नहीं होता ऐसा। मल्टीपल चीजें देखनी पड़ती है कि भाई इस लेवल्स पे और क्या है, इस लेवल्स पे बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है ये, अगर उसको ब्रेक करता है, सपोर्ट नहीं करता, तो प्रोबेबिलिटी कि यहाँ पर बायर्स अपना काम नहीं कर पा रहे हैं। अगर बायर्स को काम करना तो कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए भी अपने को एक ट्रेंड लाइन और ड्रॉ करनी पड़ेगी लाइक दिस। अब क्या बस ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होगा तो मुझे काम करना है? नहीं, यहाँ देखो ये एक रिजेक्शन लेवल बन चुका है। ऐसा अगर ब्रेकआउट होगा मतलब 47,430 लेवल्स को ब्रेक करेगा तो फिर हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो ऊपर वाला टॉप रिसेंटली बनाया है लाइफ टाइम हाई 47,600 के आसपास हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बैंक निफ्टी यहाँ पर आ सकता है। अब देखो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, 47,430 वाला लेवल, ठीक है। अब यहाँ पर पॉसिबिलिटीज है कि यहाँ पर स्टॉप लॉसेस खाने के बाद फिर वो नीचे की तरफ आ जाए, और कमाने के लिए यहाँ पर 170 पॉइंट्स है, उसमें भी अगर समझो गैप अप खुल गया 20-30 पॉइंट, मतलब मुझे मिला एट, मतलब मैं एक एग्जांपल बोलता हूँ 47,480 या 90 के आसपास, तो कमाने के लिए 100 सवा सौ पॉइंट के आसपास मैक्सिमम। मेरे पास स्टॉप लॉस लगाने के लिए बहुत बड़ा होगा क्योंकि 50-60 पॉइंट रैंडमली तो मैं यहाँ पर लगा नहीं सकता हूँ, तो इसलिए यहाँ पर सेलिंग करना ज़्यादा लॉजिकल है।
वो भी सेलिंग कहाँ करना, जहाँ पर मल्टीपल रीजंस यहाँ पर अपने को दे रहा है कि सपोर्ट लेवल हो सकता था, नहीं हुआ, ब्रेक कर दिया। ट्रेंड लाइन एक बार टेस्ट हुआ, दो बार टेस्ट हुआ, तीसरी बार यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश की बट फेलियर हो गया। यहाँ पर अपने को ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला। स्टॉप लॉस मैं यहाँ पर छोटा लगा सकता हूँ, आर आर रेशो मुझे यहाँ पर ज़्यादा मिलेगा। मार्केट यहाँ सस्टेन किया, ट्राई किया बट फेलियर हो गया और मार्केट फिर रिट्रेसमेंट के लिए यहाँ पर आ रहा है। तो मल्टीपल रीजन है सेल करने के लिए, बस रैंडम नहीं है कि बस आप सेल कर दो, नहीं, मल्टीपल रीजन है। आर आर रेशो है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आर आर रेशो। आप दस ट्रेड करो, दस में से लाइक महीने में दस ट्रेड करो, दस में से आप सिर्फ एक ही चीज़ ध्यान पे रखो कि मैं मिनिमम वन रेशो टू या वन रेशो थ्री पे काम करूंगा, उससे कम नहीं काम करूंगा। तो अगर आप पांच बार भी सही हो जाते हो ना, सिर्फ फिफ्टी परसेंट कॉइन फ्लिप वाला एक सिनेरियो पकड़ो, तो फिफ्टी परसेंट में भी आप at the end of the month पैसा कमा के जाओगे। I hope the point इसलिए मैं यहाँ पर क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। अब कल जिसकी वीकली एक्सपायरी होने वाली है, यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया था कि बॉस यहाँ पर ब्रेकआउट ऊपर की तरफ फेल हो सकता है। अब यहाँ पर कैसा है सिचुएशन, ये ऊपर वाली ट्रेंड लाइन तो इसने खराब कर दी, ये हमारे कुछ काम की नहीं है। अब इसको हम लोग कर देंगे एक्सटेंड, ठीक है। अब यहाँ पर भी देखो क्या है, एक टच हो गया, दो टच हो गया, तीन टच हो गया, ये चौथे टच पे कहीं ना कहीं स्ट्रगल कर रहा है, साथ में इसने एक सपोर्ट लेवल यहाँ पर बनाया। अगर ये ब्रेक डाउन करता है तो क्या मैं सेल करूं? नहीं, नहीं करना सेल। देखो ध्यान से समझो इस पॉइंट पे, ये कौन सा लेवल है, ये तकरीबन लेवल आता है हमारा twenty one thousand two one, two hundred के आसपास तकरीबन, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ सेल करता हूँ तो एटलीस्ट ट्वेंटी फाइव थर्टी points के आसपास का स्टॉप लॉस दूंगा, बराबर। अब यहाँ पर कैसा एक इंपॉर्टेंट चीज़ हम मिस आउट कर रहे हैं, ये वाला लेवल देखो, ये क्या है, रिजेक्शन, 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 ब्रेकआउट हुआ, दोबारा इस लेवल्स के आसपास आएगा तो क्या सपोर्ट लेने की यहाँ पर कोशिश कर सकता है। तो मतलब यहाँ पर अगर मैं इक्कीस हज़ार एक सौ नब्बे या दो सौ के आसपास सोच रहा हूँ सेल करने के लिए, तो यहाँ पर तो सपोर्ट खड़ा हुआ है twenty one thousand one fifty. तो क्या मैं ये तीस चालीस पॉइंट के लिए काम करूँ, पच्चीस तीस पॉइंट का मैं स्टॉप लॉस लूँ और तीस चालीस पॉइंट का प्रॉफिट, क्या ये लॉजिक होगा? नहीं होगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये ब्रेकडाउन हुआ, ये twenty one thousand one fifty को अगर ब्रेक करता है तो मेरे लिए पॉसिबिलिटीज है कि चलो बॉस अब मेरे पास यहाँ पर अगर मैं थर्टी पॉइंट्स का भी स्टॉप लॉस लेता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर ट्वेंटी वन थाउजेंड एटी हो गया वन रेशो टू, नीचे का फिर सपोर्ट लेवल है ट्वेंटी वन थाउजेंड टेन, उसके बाद वाला सपोर्ट लेवल है ट्वेंटी थाउजेंड नाइन ट्वेंटी वाला levels. I hope the point is clear. मैं यहाँ पर क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इस लेवल्स पे। ओके, तो अब अगर हम बात करते हैं लेट से ऊपर के लिए, तो ऊपर के लिए यहाँ पर क्या है, अगर मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ तो पहली बात तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक टच हुआ दूसरा टच हुआ तो ब्रेकआउट का तो कोई यहाँ पर सेंस बनता ही नहीं है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये एक जोन मार्क करूँगा, ये वाला, ठीक है, ये वाला। यहाँ पर क्या कर रहा है मार्केट, इस जोन के आसपास स्ट्रगल कर रहा था, तो ये बॉटम वाला सपोर्ट लेवल, तो यहाँ पर तो हम लोग थोड़ा नीचे जाएगा तो हम प्लान करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ट्रैप भी हो सकता है। लेट्स से कल फ्लैट या गैप अप खुलता है, तो अब देखो यहाँ पर twenty one thousand two sixty वाला लेवल है ये, अगर इसको ब्रेक करता है तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हाई चांस बन जाएगा कि एक बार वो अपना लाइफ हाई फिर से टेस्ट करने के लिए यहाँ पर जा सकता है। बट स्टिल प्रोबेबिलिटी थोड़ी बहुत मुझे कम लग रही है। हाँ, आप जैसे आज कैसा हुआ मार्केट, आज सेलिंग का मूड तो था, कहीं ना कहीं एक जो फ्लिक ऊपर की तरफ आया उसके बाद मार्केट साइडवे साइडवे साइडवेज, कहीं ना कहीं यहाँ पर ट्रैपिंग तो हुई है, बट ये ज़्यादा मोमेंटम नहीं पकड़ पाया। क्यों नहीं पकड़ पाया? एक तो चलो मंडे है, कुछ मेजर न्यूज़ फ्लोज वगैरह तो नहीं चल रहे हैं यहाँ पर, और दूसरा कैसा है कि जो सेलर्स थे वो यहाँ पर सब लोग ट्राई करे कि सेल करे सेल करे सेल करे सेल करे, तो कहीं ना कहीं ट्रैपिंग होगी, आपको परेशान करेगा मार्केट, उसके बाद जाके मार्केट गिरेगा, आपको बता के तो गिरेगा नहीं। तो कहीं ना कहीं सब रेडी थे, इसलिए मार्केट ने कुछ ज़्यादा मोमेंटम नहीं किया और यहाँ पर कहीं ना कहीं ट्रैप कर दिया। अगर ये हम लोग थोड़ा बहुत सेंसिबल वे में सोचते हैं कि बॉस जब इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक होगा तब अपने को प्लान करना सेल करने के लिए, तो आप, आप मेरी तरह आज आइडल बैठे होते, कुछ आपने पैसा ऐसा ना आपने ब्रोकर को अमीर नहीं किया होता। आई होप आप पॉइंट में यहाँ पर आप समझ पा रहे हो मैं यहाँ पर क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इंपॉर्टेंट लेवल देखो, ये चीज़ एक ऐसा जो मैं आपको वीडियो में समझाता हूँ, तो वो चीज़ें मैं टेलीग्राम पे भी लिखते रहता हूँ ताकि आपको हैमर पड़ते रहे आपके माइंड में। तो टेलीग्राम चैनल पर नहीं हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फोटो फ्लैश हो रहा होगा, स्कैन करते हुए ज्वाइन कर लीजिए ओरिजिनल चैनल हमारा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। And again once again sorry for this weird audio, आपको आ रहा होगा अभी बिल्कुल डिफरेंस ऑफ वॉइस मेरे ख्याल से आ रहा होगा। तो लेट्स होप कि मैं एक दो दिन में रिकवर कर लूँ। Thanks for watching, will see you the next video.